Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, आपके अपने Chandigarh में नई वैकेंसी निकली है और ये CIAB Chandigarh में वैकेंसी निकली है, ठीक है, जिसमें कि आपको जो सैलरी मिलेगी forty seven thousand per month, सैंतालीस हज़ार के आसपास पर महीने की आपको सैलरी मिलेगी। तो चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन सी पोस्ट है, क्या लास्ट डेट है अप्लाई करने की, एज लिमिट क्या है और क्वालिफिकेशन क्या है। उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को अपनी मोबाइल स्क्रीन पर मिलता रहे। सो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सो, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, CIAB centre for the innovative and applied bio processing में आपकी वैकेंसी निकली है और लास्ट डेट दोस्तों जो अप्लाई करने की है वो है 15 अगस्त 2020। तो आप लोगों को ऑफलाइन अप्लाई करना है और इनकी इस वेबसाइट पर जाके आपको इनका एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, उस एप्लीकेशन फॉर्म से ऑफलाइन अप्लाई करना है। तो अब बात कर लेते हैं कौन-कौन सी पोस्ट है। तो सबसे पहले दोस्तों जूनियर रिसर्च फेलो की पोस्ट है जिसमें कि अलग-अलग टाइप की है। लाइक जूनियर रिसर्च फेलो में आपकी बायोटेक्नोलॉजी क्वालिफिकेशन की एक पोस्ट है जिसमें एज लिमिट 28 साल मांगी है और क्वालिफिकेशन में इन्होंने बोला है कि अगर आपने एमएससी कर रखी है in life science, biotechnology, micro biotechnology, biochemistry, microbiology तो आप अप्लाई कर सकते हो। आगे इन्होंने दिया है जूनियर रिसर्च फेलो की पोस्ट है केमिकल और नैनो मटेरियल साइंस में, इसकी दो पोस्ट है, ठीक है। इसमें एज लिमिट भी 28 साल सेम है। क्वालिफिकेशन में इन्होंने मास्टर डिग्री मांगी है इन केमिकल साइंस या फिर बायोलॉजिकल साइंस और फार्मास्यूटिकल साइंस। अगली पोस्ट है जूनियर रिसर्च फेलो की केमिकल साइंस की दो पोस्ट है और एज लिमिट सेम है 28 ईयर्स और क्वालिफिकेशन में इन्होंने बोला है एमएससी अगर आपने केमिस्ट्री में कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगली है junior research fellow chemical engineering और बायोटेक्नोलॉजी की, ये तीन पोस्ट है। इसमें सब कुछ सेम है एज और बट क्वालिफिकेशन में बोला कि अगर आपने एमएससी कर रखी है इन केमिस्ट्री और बायोटेक्नोलॉजी तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगली दोस्तों वो पोस्ट है fellowship funded by the CIAB for initial R and D projects. इसमें पहली है रिसर्च एसोसिएट वन की इन बायोटेक्नोलॉजी और सिंथेटिक बायोलॉजी में एक पोस्ट है। सैलरी इसमें 47,000 पर मंथ मिलेगी और एज लिमिट इन्होंने 35 साल बोली है। क्वालिफिकेशन के लिए इन्होंने बोला कि अगर आपने पीएचडी कर रखी है इन बायोटेक्नोलॉजी या फिर माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी में तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगली है रिसर्च एसोसिएट में केमिकल इंजीनियरिंग की, इसकी भी एक पोस्ट है, एज लिमिट 35 साल है, सैलरी 47,000 पर मंथ है। क्वालिफिकेशन में यही बोला है अगर आपने केमिकल इंजीनियरिंग में पीएचडी कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हो। अगली दोस्तों पोस्ट है fellowship under externally funded projects की, ठीक है। इसमें जूनियर फेलो की एक पोस्ट है और एज लिमिट 28 साल है। बाकी इन्होंने प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर का नाम वगैरह दिया हुआ है और जो आपकी ड्यूरेशन ऑफ प्रोजेक्ट इस डेट के हिसाब से होना चाहिए और सैलरी आपको मिलेगी इकतीस हज़ार रुपये पर मंथ। क्वालिफिकेशन के लिए इन्होंने बोला कि अगर आपने एमएससी कर रखी है इन लाइफ साइंस तो अप्लाई कर सकते हो। अगली दोस्तों पोस्ट है जूनियर रिसर्च फेलो केमिस्ट्री की, सब कुछ सेम है लेकिन क्वालिफिकेशन में इन्होंने बोला कि अगर आपने एमएससी कर रखी है केमिस्ट्री में तो अप्लाई कर सकती हो। अगली दोस्तों पोस्ट है जूनियर रिसर्च फेलो की, एक पोस्ट है, सारा कुछ सेम है और लेकिन क्वालिफिकेशन में इन्होंने बोला है अगर आपने केमिस्ट्री सॉरी एमएससी कर रखी है इन केमिस्ट्री में फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगली है जूनियर रिसर्च फेलो की एक पोस्ट है, एज लिमिट और सैलरी वगैरह सब सेम है। क्वालिफिकेशन में इन्होंने बोला कि अगर आपने एमएससी कर रखी है इन लाइफ साइंस और बायोटेक्नोलॉजी तो अप्लाई कर सकते हो। अगली है जूनियर रिसर्च फेलोशिप की, इसकी भी एक पोस्ट है, सारा कुछ सेम है लेकिन क्वालिफिकेशन में फ़र्क है। एमएससी कर रखी है लाइफ साइंस और बायोटेक्नोलॉजी या फिर माइक्रो माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी या बायोकेमिस्ट्री तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अप्लाई करने के लिए इन्होंने बोला कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म करके इनकी इस जीमेल आईडी पर सेंड करना है। लास्ट डेट है पंद्रह सितंबर 2020, इससे पहले पहले सेंड करना है। और बाकी पूरा नोटिफिकेशन पढ़ना चाहो तो आपको नीचे लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लेना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना।